हेलो गाइस मेरे यूटूब चैनल में आपका उस्वागत है आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि अमेरिका की क्रांती क्या है और इसके क्या क्या कारंट थे और इसके क्या क्या परणाम निकले इन सबी वातों पर हम अच्छे से चर्चा करेंगे आयो दोस्तों स्टार्ट करते हैं अमेरिका की क्रांती 1492 इस्वी में स्पेन निवासी कोलंबस द्वारा अमेरिका की खोज की गई जो अमेरिका की खोज की है वो कोलंबस ने 1492 इस्वी में की थी भीकास की अपार संभाबनाँ के कारण इस शेत्र, विसेस में उरोपिय देशों की दिल्चस्पी वढ़ने लगी दोस्तों इसमें भीकास की अपार संभाबनाए थी, बहुत सी opportunity थी इसलिए जो उरोप के देश थे इसमें interest लेने लगे अठारवी सतावदी के मादे तक उत्री अमेरिका के अटलांटिक टट के समीप वर्ती शेत्रों में ब्रेटेन के अधिहीन 13 उपनिवेस अस्टित में आचुके थे यानि ब्रेटेन ने अपने 13 उपनिवेस इस्ताबिद भी कर चुका था ये ब्रेटेन प्रांस जर्मनी हालेंड पुर्त गालियाद देशों के भूमिन किसान दार्मिक सुतंत्रता के आकांची बयापारी विचोलीय यादे जमकर वस गये थे भूगोलिक द्रस्टि से अमेरिका का उत्तरिय भाग मतस पालन हेतु मादवर्तिय भाग सराप तथा चीनी उद्द्योग हेतु एवं दशनी भाग करसी कार के लिए सम्रद्य शेत्र था जो दोस्तों अमेरिका का जो भूगोलिक भाग हैं वो बहुत ही उपजाओ वाले हैं उन में अच्छा फसलों का उत्पादन होता है यहां पे सराप का भी कारुबार अच्छा किया जा सकता है मचलियों का पालन भी अदिक मातरा में किया जा सकता है यानि इन सबी चीजों के लिए जो जगे वेतर होती है उसे हम भगोलिक इस्तिती में सरबोच मान सकते हैं कि जहां प्रति एक सुविदाएं हों वही भगोलिक इस्तान अच्छा रहता है दोस्तों इसलिए यहां पर बेटे सपना उपनिवे सिस्थापित करना चाहता था यहां अंग्रेज जमीधारों के अधीन बड़े बड़े किरसी फार्म थे जिसमें अफरीकी गुलामों की साइटा से केती तमाखू एवं कपास की खेती की जाती थी जो लोग अनपड़ होते थे या दिवासी लोग उनको जो अंग्रेज थे उनको मारते थे पीटते थे और उनसे जवरना केती करवाते थे और उससे जो लाव होता था वो लाव अपने आफ रख लेते थे इसे दोस्तों जो वर्दस्ती कहते हैं यानि उन पर अत्याचार करते थे तभी वहाँ जो विद्वान लेख थे उन्होंने इस बात का बिरोध किया और अमेरिकी क्रांती शुरू हो गई अमेरिकी इस्तिती कुल 13 रष्टिस उबनिवेसों के प्रतियक उबनिवेसों में सासन का संचालन गवर्नर और उसकी कारकार्णी समित के अधीन विधान सबाध वारा होता था गवर्नर बिट्रिस सरकार के पर तैश्य परतिनिदी के रूम में कार करता था गावर्नन की न्युक्त विटिस सत्ता द्वारा की जाती थी। अवम उसकी कारकारणी सेमित से विटिस ताज द्वारा मनोनित सदिस्द होते थे। जबकी विधान सभा का गठन विश्रिष्ट मत दाताओं द्वारा निर्वाचन के फल्ष रूप होता था। जो मुक्रूप से इस्तानिये विशेसों से सम्मधित कानून के निर्मार के साथ कर टेक्स भी लगाती थी अता है इस आसन व्युस्ता पर अंतिम और नियंतरन बेटिस सत्ता का ही होता था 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 वेटिस हितों को ही प्राथिमिता दी जाती थी दोस्तों इसका सारी यह है कि कि बहां पर गवर्नर चुने जाते थे वु बेटिस समराज भी चुन सकता था और चुनने के बाद गवर्नर बहां पर टेक्स लगा था और कि टेक्स लगाने के बाद जो उससे आय होती थी वो सब बेटेस समराज रख लेता था दौस्तों अगर हमारी वीडियों को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, अधिक से अधिक सेयर करें, बिल आइकन को गी दवालने तक आने वाली वीडियों पर मिलती रहें